देखिए, बगल के चित्र में कह रहा है कि AD जो है ना AD एंगल ए का समद्विभाजक है। अच्छा जब एंगल ए का ये समद्विभाजक कह रहा है तो ये सब चीजें सिद्ध करनी है। तो पहले क्या कह दिया है उस चीजों को लिख देते हैं यहाँ पे, उसके बाद इसको साबित करते हैं। तो चलिए एक एक करके लिखते हैं यहाँ पे क्या दिया हुआ है और क्या साबित करना है। तो यहाँ लिख देते हैं, दिया है इसमें क्या दिया हुआ है कि त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में, ए बी सी में AD जो है ना, AD एंगल ए का समद्विभाजक है, समद्विभाजक है, समद्विभाजक है। अच्छा तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है इसमें? पहला कह रहा है कि ए बी जो है ना बड़ा है बी डी से, ठीक है। दूसरा चीज दिया है कि ए सी जो है ना, ए सी बड़ा है सी डी से। और तीसरा चीज है, तीसरा चीज क्या है कि आपको दिखाना है कि ए बी प्लस ए सी बड़ा है आपको बी सी से, ठीक है। तो यहाँ इन चीज़ों को दिखाना है। अच्छा इसमें ये एक काम करिए, ये त्रिभुज ए बी सी नहीं लिखिए क्योंकि क्वेश्चन में नहीं कह रहा कहीं, है ना, क्योंकि यहाँ कहीं नहीं कह रहा कि ये एक त्रिभुज है, ठीक है। और जब नहीं कह रहा तो नहीं है ये, आप फिगर में दिख रहा है कि है, लेकिन उस चीज़ को आप इग्नोर कर दीजिए, यहाँ से यहाँ नहीं मेंशन करेंगे, ठीक है। यहाँ बस का लिख देंगे कि AD जो है ना एंगल ए का समद्विभाजक है, ठीक है, इतना ही लिखेंगे और ये आपको सिद्ध करना है, ठीक। दूसरा चीज नहीं दिया हुआ है। चलिए अब इसका प्रमाण देखते हैं, ठीक है। चलिए प्रमाण क्या होगा, चूंकि AD जो है, AD एंगल ए का समद्विभाजक है, एंगल ए का समद्विभाजक है, ठीक है। अच्छा जब समद्विभाजक है यानी कि उसको दो बराबर भागों में बांट रही है, यानी कि एंगल बी ए डी बराबर है एंगल सी ए डी के, समझ रहे हैं ना बात को, ये दोनों कोण बराबर है, ठीक। अब चलिए, अब यहाँ देखिए आप लिख सकते हैं कि एंगल हम लोग को क्या दिखाना है पहले, ए बी जो है ना, ए बी बड़ा है किससे, तो बी डी से, ए बी बड़ा है बी डी से, ये आपको दिखाना है, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं इस तरह से कि एंगल ए डी बी है ना बड़ा हो जाएगा एंगल किससे, तो एंगल डी ए सी से। देख लीजिए ए डी बी ये जो होगा इस त्रिभुज के लिए बाह्य कोण होगा ना, तो यह बाह्य कोण अभिमुख अंतः जो प्रत्येक कोण होगा उनसे तो बड़ा होगा ना, क्योंकि दोनों का योग के ये बराबर होता है। ऐसा क्यों होगा कि चूंकि एंगल ए डी बी जो है ना वो बराबर है एंगल डी ए सी, है ना, डी ए सी, आप डी ए सी लिखिए या सी ए डी लिखिए एक ही बात है। तो D A C plus A C D के योग के बराबर है, इन दोनों के योग के बराबर है, तो प्रत्येक से तो बड़ा होगा ही ना। अच्छा जब ये प्रत्येक से बड़ा होगा तो ऐसे आप लिख सकते हैं। तो अब एंगल ए डी बी बड़ा होगा। अच्छा डी ए सी जो है, यहाँ देख रहे हैं ना, ये भी तो डी ए सी ही है, सी ए डी लिखी है डी ए सी एक ही मतलब हुआ ना। तो इसके जगह पे हम लोग ये एंगल ले सकते हैं कि नहीं, एंगल बी ए डी ले सकते हैं ना। तो अब देखिए यहाँ से ये रिलेशन आ गया, यहाँ पे आपको फिगर में देखिए A D B, A D B बड़ा है एंगल बी ए डी से। जब ये बड़ा है तो बड़े कोण के सामने वाली भुजा बड़ी होगी, तो यानी कि इसके सामने कौन सी भुजा है, तो इसके सामने वाली भुजा है ए बी। अच्छा ये बड़ी हो जाएगी किससे, तो इसके सामने वाले भुजा से। तो बी ए डी के सामने देखिए तो बी ए डी के सामने क्या है, बी डी है कि नहीं, तो ये तो पहला आपका साबित हो गया ना। तो यहाँ कैसे लिखेंगे कि बड़े कोण के, बड़े कोण के सामने वाली भुजा, सामने वाली भुजा, भुजा बड़ी होती है, बड़ी होती है, समझ गए ना। तो बड़े कोण के सामने वाली भुजा बड़ी होती है, इसलिए ऐसा हो रहा है। अब इसको हम लोग मान लेते हैं इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है, इसको मान लीजिए फर्स्ट, ठीक है, अभी काम आएगा। अच्छा दूसरा आपको अब उल्टा दिखाना है, इसमें क्या दिखाना है दूसरा कि ये ए सी जो है ना, ए सी इस सी डी से बड़ा है, इस पे चलना है। तो चलिए इसके लिए अब देखते हैं। तो उसी तरह से यहाँ भी उल्टा करेंगे कि यहाँ वाला एंगल जो होगा, यहाँ से लिख देंगे कि एंगल ए डी सी, यानी कि यह वाला एंगल, यह वाला एंगल इस कोण से बड़ा होगा, किससे बड़ा होगा, तो ये बड़ा होगा एंगल बी ए डी से, बी ए डी से बड़ा होगा। क्यों बड़ा होगा, क्योंकि चूंकि आपको पता है कि एंगल ए डी सी का value angle B A D और plus angle A B D, इन दोनों को मिलके बनेगा। ए डी सी का वैल्यू जो होगा, ए डी सी का जो वैल्यू होगा, ये इस कोण और इस कोण दोनों के योग के बराबर, तो प्रत्येक से तो बड़ा ही ना होगा ये। अच्छा एंगल ए डी सी बड़ा है एंगल बी ए डी के जगह पे आप सी ए डी भी तो लिख सकते हैं ना, क्योंकि दोनों तो बराबर है ऊपर, क्योंकि ये इसका समद्विभाजक है तो दोनों बराबर है, एंगल सी ए डी। अब चलिए ए डी सी के, ए डी सी के सामने वाली भुजा ए सी हो गई और इसके सामने वाली भुजा देख लीजिए सी ए डी के सामने वाली भुजा सी डी हो गई, हो गई ना। तो ये समीकरण दो, ये जो साबित करना था ये भी आ गया, दो आ गया। अब क्या करिए, समीकरण एक और दो को जोड़ दीजिए, समीकरण एक तथा दो को जोड़ने पर, ठीक है, जोड़ने पर तो दोनों को जब जोड़िएगा तो ये हो जाएगा A B plus A C बड़ा हो जाएगा B D plus C D के योग से। तो ये A B plus A C बड़ा हो जाएगा बी डी और सी डी जोड़िएगा तो क्या हो जाएगा, बी सी हो जाएगा कि नहीं। तो ये तीनों आपका यहाँ से प्रमाणित हो गया, समझ गए। चलिए अगले पे चलते हैं आप क्वेश्चन।